Welcome back friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस चैनल में। मित्रों, इस वीडियो में आप CSAT से संबंधित जानकारी देखेंगे। हम लोग इसमें चर्चा करेंगे कि CSAT की तैयारी किस प्रकार होनी चाहिए, हमारी ranniti क्या होनी चाहिए, किस प्रकार से हमारी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए कि हम इसे आराम से क्लियर कर सके। आइए शुरू करते हैं CSAT को। CSAT जो होता है मित्रों, CSAT ये यूपीएससी PT का एक पेपर है, एक पेपर है, इसे GS Paper 2 भी बोलते हैं। ये पेपर 2 है इसका, इसको GS Paper 2 भी लोग कहता है। मित्रों, CSAT जो है ये पेपर बहुत सारे हमारे भाइयों के लिए, हमारे विद्यार्थियों के लिए बहुत चुनौतीपूर्ण होता है। अक्सर देखा गया है कि पहला पेपर जो है उसको तो आराम से लोग कर लेते हैं, लेकिन इस पेपर में अक्सर जो है वो सही से नहीं कर पाते हैं और जिसके कारण उनका जो प्रारंभिक परीक्षा है उसमें वो असफल हो जाते हैं, पास नहीं कर पाते हैं और उनका जो ड्रीम है वो एक साल के लिए लटक जाता है। तो आइए हम लोग CSAT के बारे में सबसे पहले इसका पैटर्न देखते हैं, ताकि फिर आगे हम अपना ranniti बना सकें कि किस तरीके से इसकी तैयारी हम लोग करें ताकि हम इसको क्वालिफाई करें। आइए शुरू करते हैं। CSAT जो होता है मित्रों, ये इस पेपर का जो टाइम है ये 2 घंटे का पेपर होता है, 2 आवर्स, यानी कि 120 मिनट आपको मिलेंगे इसके लिए, CSAT के लिए। क्वेश्चन की जो संख्या होगी आपको वो 80 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हर क्वेश्चन के लिए ईच क्वेश्चन का जो अंक होगा वो 2.5 होगा, 2.5 अंक का हर क्वेश्चन होगा। फिर आपका क्या है कि नेगेटिव मार्किंग होगी, इसे आप याद रखेंगे। मार्किंग जो होगा नेगेटिव होगा, वो कितना होगा, 1/3 काटा जाएगा आपको, 1/3 रहेगा, नेगेटिव मार्किंग रहेगा। ऐसे कि ये हो जाएगा आपका, देखेंगे तो अंक में 0.83 अंक काटा जाएगा अगर आप आ, गलत करते हैं तो। इसके बाद आप देखेंगे कि टाइमिंग देख लिया आपने, क्वेश्चन देख, देख लिया, इतना अंक देख लिए। अब इसमें जो है आपको मार्क्स कितना लाना है, पास मार्क्स लाना है, क्वालिफाइंग है ये, यानी कि सिर्फ आपको पास करना है। पास मार्क्स कितना लाना है तो आपको 33% लाना है, 66 नंबर या 66 प्लस या छिया सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सेवन, इतना अंक आप लाएंगे तो आप CSAT को आराम से क्लियर कर लेंगे। तो ये, ये तो रहा पैटर्न की बात CSAT का। आइए हम लोग देखते हैं कि CSAT में सब्जेक्ट क्या होता है, कौन सा सब्जेक्ट का एग्जामिनेशन इसमें होता है, उसे हम लोग देख लेते हैं। आइए शुरू करते हैं। देख CSAT में मित्रों इसमें तीन सब्जेक्ट पूछा जाता है। एक है मैथ, इसे लोग क्वांट भी कहता है, क्वांट। एक है मैथ, दूसरा है आपका रीजनिंग और तीसरा है आपका कॉम्प्रिहेंशन। इन तीन सब्जेक्टों से मित्रों क्वेश्चन पूछा जाता है। मैथ है आपका, रीजनिंग है आपका, कॉम्प्रिहेंशन है, इन्हीं तीनों से पूछा जाता है। तो आपकी ranniti क्या होगी, सिलेबस हम लोग डिटेल में थोड़ा सा देखेंगे, लेकिन पहले ranniti देख लेते हैं। मैथ से तो पता ही चल गया आपको कि मैथ पूछा जाएगा, आगे देखेंगे मैथ में क्या पूछा जाएगा। तो अगर आपका मैथ वीक है तो आपको अपने स्ट्रैटेजी के अनुसार रीजनिंग और कॉम्प्रिहेंशन पर फोकस करना चाहिए। रीजनिंग और कॉम्प्रिहेंशन पर फोकस करना चाहिए। अगर आपका रीजनिंग कमजोर है तो मैथ और कॉम्प्रिहेंशन पर फोकस करना चाहिए। अगर आपका कॉम्प्रिहेंशन कमजोर है तो आपको रीजनिंग और मैथ पर पूरा पूरा फोकस करना चाहिए। क्वेश्चन आप सब्जेक्ट से कितना क्वेश्चन पूछा जाता है उसको आप देखेंगे तो इससे जो लगभग जो है 25 प्लस समथिंग, 25 प्लस समथिंग का आप रखिए, 25 प्लस का कॉम्प्रिहेंशन 30 प्लस माइनस, यही लगभग आपका रहेगा। क्वेश्चन का जो संख्या है आपका इसी तरीके से रहेगा कि मैथ का लगभग 25 से 25 से प्लस रहेगा, रीजनिंग का वही रहेगा, कॉम्प्रिहेंशन का 30 क्वेश्चन के आसपास दो चार इधर दो चार उधर रहेगा। आप एनालिसिस करेंगे जो पिछले ईयर्स का क्वेश्चन है तो आप लगभग देखेंगे इसी तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप इस तरीके से अपने अनुसार आप अपना जो वीक पॉइंट है और जो आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है उसके अनुसार अपना ranniti बना लेंगे। और मान लीजिए कि अगर आपका मैथ और रीजनिंग ठीक है तो थोड़ा सा जुगाड़ करना होगा कि कॉम्प्रिहेंशन से कुछ क्वेश्चन बन जाए, कॉम्प्रिहेंशन से कुछ क्वेश्चन बन जाए तो आपका प्लस पॉइंट हो जाएगा। अगर मान लीजिए कि आपका मैथ कमज़ोर है तो आप रीजनिंग और कॉम्प्रिहेंशन तो पूरा फोकस करना ही है, थोड़ा सा कोशिश करना है कि मैथ से यहाँ से कुछ क्वेश्चन अगर बन जाता है, आपसे मिल जाता है, तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट होगा। अगर आपका कॉम्प्रिहेंशन कमज़ोर है तो मैथ रीजनिंग पर कंप्लीट फोकस करना है और कॉम्प्रिहेंशन में कोशिश करना है कि यहाँ से कुछ क्वेश्चन मिल जाता है तो आपका काम हो जाएगा, क्योंकि आपको 33% ही लाना है, इससे ज़्यादा नहीं लाना है।
आप जितना भी सवाल बनाइए अपने हिसाब से जोड़ घटा के बनाइए कि काट कूट के जो भी नेगेटिव मार्किंग है, नेगेटिव मार्किंग काटने के बाद आपका जो अंक हो वो 33% आ जाए। इससे ज़्यादा आपको लाने की आवश्यकता ही नहीं है, कोई मतलब नहीं है इससे ज़्यादा। 33% आ गया, आपका काम हो गया। तो आप कोशिश करेंगे कि उतना क्वेश्चन आप कर लें कि जहाँ से 33% मार्क्स आपको मिल जाए। लगभग आप जो है 40 प्लस 40 टू 50 के बीच में अगर कर लेते हैं तो आपका काम हो जाएगा, यानी कि आप CSAT को क्वालिफाई कर जाएंगे। और तो आपको पता है इसमें क्वालिफाई से ज़्यादा कोई मतलब है नहीं, आप इसमें क्वालिफाई कर गए आपका काम हो गया, इससे ज़्यादा आपको सोचना नहीं है और ज़्यादा मार्क्स की आपको आवश्यकता भी नहीं है। आइए देखते हैं कि मैथ में क्या पढ़ते हैं, मैथ में किस किस पोर्शन से क्वेश्चन आता है आपको, रीजनिंग में क्या आता है, इसको हम लोग देख लेते हैं। आइए देखिए मित्रों, मैथ जो है आपका, मैथ जो है आपका बिल्कुल सिंपल रहेगा। जो लोअर क्लासेस का है, नाइन टेंथ का जो, एट नाइन टेंथ का जो मैथ्स है वही रहेगा। बच्चों वाला जो कुछ पोर्शन तो लगेगा आपको कि वैसा है, तो वो मैथ रहेगा आपको। जैसे रहेगा आपको एलसीएम हो गया, एलसीएम हो गया, एचसीएफ हो गया, नम एचसीएफ हो गया, नंबर सिस्टम से रहेगा, नंबर सिस्टम हो गया। इसके अलावा हो गया आपका एवरेज हो गया, एवरेज हो गया, फिर हो गया आपका एज से रहेगा, फिर रेशियो और प्रोपोर्शन हो गया, परसेंटेज हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया, एसआई हो गया, सिंपल इंटरेस्ट, और मिक्सचर से रहेगा आपका क्वेश्चन, मिक्सचर हो गया, मिक्सचर एंड एलिगेशन मिश्रण वाला, और जो टाइम डिस्टेंस है उसमें रहेगा ट्रेन का क्वेश्चन रहेगा, धारा जो जो, जो करंट जो होता है धारा और, और जो नाव का है उससे प्रश्न रहेगा। ये सारा प्रश्न ही आपको मैथ से पूछा जाएगा। तो इसमें आप थोड़ा सा फोकस करेंगे, कितना भी वीक हो मैथ आपका, आप अगर फोकस करेंगे तो आप कुछ ना कुछ सवाल बना सकते हैं, निश्चित बना सकते हैं, इसमें कहीं कोई शक नहीं है। थोड़ी सी मेहनत आप करें तो इसमें आप काम कर सकते हैं, कुछ मार्क्स का व्यवस्था कर सकते हैं अपने लिए। तो ये है। अब इसमें आपका मेंसुरेशन भी पूछा जाता है, मेंसुरेशन का भी पार्ट रहेगा, ज्योमेट्री का भी पार्ट रहेगा, प्रोबेबिलिटी भी है आपका, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन रहेगा। लेकिन आप अगर ये सारा कुछ पोर्शन जैसे एलसीएम एचसीएफ हो गया, एवरेज हो गया, परसेंटेज का हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस का हो गया, कंपाउंड इंटरेस्ट का हो गया, सिंपल इंटरेस्ट का हो गया, ये सारा अगर आप बढ़िया से कर लेते हैं तो निश्चित आप हाँ, बढ़िया क्वेश्चन का आंसर दे देंगे, क्योंकि इसके अलावा एक पार्ट और होता है मित्रों मित्रों इसमें जो पूछा जाता है क्वेश्चन का डीआई नाम से, डेटा इंटरप्रिटेशन नाम से। तो डेटा इंटरप्रिटेशन में आप इन सारी चीज़ों का ही आवश्यकता पड़ेगा, परसेंटेज का, प्रॉफिट एंड लॉस का, रेशियो एंड प्रोपोर्शन का। तो अगर इतना कर लेते हैं मैथ में तो मैथ जो है इसमें आपका अच्छा मार्क्स आ जाएगा। अब रहा रीजनिंग की बात, इसमें देखेंगे तो इसमें आपका कोडिंग डिकोडिंग है, कोडिंग डिकोडिंग है, कोडिंग है, डिकोडिंग है, फिर सिटिंग अरेंजमेंट से है, सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन रहेगा आपको, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन आता है, फिर ब्लड रिलेशन हो गया आपका, इसके सीरीज से क्वेश्चन है, डायरेक्शन से क्वेश्चन है। ये बहुत हार्ड नहीं है, थोड़ी सी आप ध्यान दें तो आप कर सकते हैं आराम से। डायरेक्शन से है, सिलोजिज्म से है, सिलोजिज्म, पजल से आपका क्वेश्चन है, डायग्राम वाला भी क्वेश्चन रहेगा, फिर वो अजुम्पशंस है आपका, असर्शंस है, कंक्लूजन है, इस पार्ट से भी क्वेश्चन है, असर्शन, आर्ग्यूमेंट, इन पार्ट से आपका रीजनिंग से क्वेश्चन रहेगा। और भी कुछ है आपका, डाइस है, आ, डाइस है, कैलेंडर है, और भी कुछ पोर्शन है जिसमें कि रीजनिंग से क्वेश्चन आएगा। तो इसको थोड़ा सा आप ध्यान दें तो आराम से कर सकते हैं। अब रह गई कॉम्प्रिहेंशन की बात, तो कॉम्प्रिहेंशन जो है मित्रों, इसके लिए आपको पैसेज देगा और उन पैसेज को पढ़ करके आपको उसका आंसर देना है, जवाब देना है। तो पैसेज, पैसेज पर जो है बहुत सारा पैसेज रहेगा और उन पैसेजों से नीचे कुछ क्वेश्चंस रहेंगे जिसको आपको जवाब देना है, पैसेज को पढ़ के समझ लेना है, उसके बाद जो है क्वेश्चन को रिप्लाई करना है। तो ये हो गया कॉम्प्रिहेंशन की बात। तो इस तरीके से आप देख लिए, आपने देखा कि क्या-क्या मैथ में पूछा जाएगा, लगभग कुछ छूट गया होगा तो छूट गया है, और रीजनिंग में क्या लगभग आ, आपको करना है ये देख लिए, और कॉम्प्रिहेंशन में तो पैसेज देगा। तो इस तरीके से आप अपनी ranniti बना सकते हैं कि कोई कमज़ोर है, तीनों में से कोई एक कमज़ोर है तो दो को आपको मजबूत करना है, हर हाल में दो को मजबूत करना है, और तीसरे में से जुगाड़ लगाना है कि कुछ क्वेश्चन अगर बन जाए अच्छा से तो आपका मार्क्स क्वालिफाई के लिए पूरा हो जाएगा। कितना लाना है क्वालिफाइंग? 33%, इससे ज़्यादा नहीं और इससे कम भी नहीं। कम आ गया तो काम खत्म हो जाएगा, फिर एक साल आपको लटक जाना पड़ेगा। इसलिए इतना आपको तो हर हाल में प्रयास करना है कि आ जाए। तो आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग मैथ, रीजनिंग और कॉम्प्रिहेंशन तीनों में से किसी एक की शुरुआत करेंगे। जैसे मैथ की शुरुआत करेंगे हम लोग। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। जय हिंद।